दोस्तों, इन दिनों माता पिता की सबसे बड़ी चिंता होती है कि उनके बच्चों को मोबाइल से दूर कैसे रखा जाए। दिन हो या रात, बच्चे मोबाइल में ही लगे रहते हैं। अधिकतर माता पिता की शिकायत होती है, आपको पता है कि मोबाइल की लगातार इस्तेमाल करने से बच्चों में तमाम तरह की समस्या हो रही है, चाहे वह उनके मानसिक विकास की बात हो, चाहे शारीरिक विकास की बात हो, या फिर उनकी आंखों का लगातार खराब होने की बात हो। ये सभी दिक्कतें ज्यादा से ज्यादा मोबाइल इस्तेमाल करने से हो रही हैं। ऐसे में आप अपने बच्चों की मोबाइल की लत कैसे छुड़ा सकते हैं, आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे एक ऐसा शानदार तरीका जिसके अपनाने के बाद बच्चे खुद ब खुद मोबाइल से तौबा कर लेंगे। दोस्तों, बच्चों में मोबाइल की लत छुड़ाने के लिए उत्तर प्रदेश के एक स्कूल की टीचर द्वारा निकाला गया ऐसा उपाय की मोबाइल देखकर ही रोने लगे बच्चे। हर माँ बाप को अपनानी चाहिए जो घंटों मोबाइल से चिपके रहते हैं, यह बिना समझाए मोबाइल से तौबा कर लेंगे। आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि यह खबर हर माता पिता तक पहुंच सके और वो भी अपने बच्चों में मोबाइल की गंदी लत को छुड़ाने के लिए यह कारगर तरीका अपना सके। दोस्तों, बता दें कि उत्तर प्रदेश के बदायूं के एचपी इंटरनेशनल स्कूल की है। बच्चों को मोबाइल से दूर करने के लिए एक प्लान बनाया गया है। वीडियो में एक टीचर आंखों पर पट्टी बांधकर रोती हुई नजर आती हैं। अन्य टीचर्स के पूछने पर वह महिला टीचर कहती है कि ज्यादा मोबाइल देखने से मेरे आंखों से खून आ रहा है। इस पूरे नाटक को रियल दिखाने के लिए टीचर ने अपनी आंख पर लाल कलर और पट्टी बांध ली। वीडियो में देखा जा सकता है कि अपनी टीचर की आंख से खून निकलता देख बच्चे डर जाते हैं। इस दौरान एक टीचर बच्चों को मोबाइल देती है, लेकिन बच्चे मोबाइल लेने से मना कर देते हैं। बच्चों से मोबाइल चुराने का यह तरीका बहुत से लोगों को अच्छा भी लग रहा है। वहीं दूसरी ओर बच्चों को डराने के लिए कुछ लोग इस आइडिया की आलोचना भी कर रहे हैं। टीचर्स के इस आइडिया का वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल है। वीडियो के अंत में एक टीचर अपने बच्चों के सामने मोबाइल को कचड़े के डब्बे में डालती भी दिखाई दे रही है। इसके बाद कुछ बच्चों को दिखाया गया है जो रोते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों, बच्चों को मोबाइल से दूर रखना जरूरी है क्योंकि यह एक नाटक के माध्यम से सुधारने की कोशिश की जा रही है, लेकिन मोबाइल बच्चों के लिए खतरनाक तो है ही। मोबाइल की लत कभी भारी पड़ सकती है बच्चों में।